हेलो फ्रेंड्स, आज का अपना टॉपिक है neuro anatomical technique to study behaviour. ये एक छोटा सा टॉपिक है जो अपना चैप्टर है मेथड्स ऑफ स्टडिंग behaviour का एक छोटा सा पार्ट है। इसमें सामान्यतः जो इथोलॉजिस्ट्स होते हैं यानी व्यवहार विज्ञ होते हैं, या हम खुद भी अगर मान लें तो जंतुओं के बाह्य हाव भाव को देख पाते हैं और वो जो गतिविधि कर रहे हैं वो तो हम देख पाते हैं, लेकिन उनके मस्तिष्क के अंदर क्या प्रोसेस चल रहा है और उनकी क्या कार्यकीय परिवर्तन हो रहे हैं, कौन से विचार या कौन सी कल्पनाएँ उनके मस्तिष्क में चल रही हैं, यह ज्ञात वो देख करके नहीं कर पाते हैं। तो इस चीज़ को ज्ञात इस चीज़ को ज्ञात करने के लिए या जानकारी लेने के लिए अनेक प्रकार की तकनीक डेवलप हुई है, अनेक प्रकार के उपकरण डेवलप हुए हैं, जिससे वास्तव में प्राणी के जो वास्तविक व्यवहार है उसका अध्ययन किया जा सकता है। जैसे आजकल आप लोगों ने सुना होगा झूठ और सच पकड़ने की मशीन, यानी इस मशीन से क्या है, यदि व्यक्ति सही आंसर दे रहा है तो वो मशीन बता देगी कि सही दे रहा है, यदि व्यक्ति गलत आंसर दे रहा है तो वो मशीन बता देगी कि गलत दे रहा है। इसका मतलब वो मशीन कहीं बहुत जो जो पल्सेस होती हैं या जो वेव्स होती हैं, नर्व वेव्स होती हैं, तो उनमें जो चेंजेस आ रहे हैं, जिस प्रकार के चेंजेस आ रहे हैं, उससे आइडेंटिफाई होता है कि व्यक्ति सच बोल रहा है कि व्यक्ति झूठ बोल रहा है। ठीक है, तो यह एक बहुत लंबा चौड़ा टॉपिक है, कई मेथड्स हैं इसकी स्टडी करने के लिए, जिनमें से एक मेथड आता है neural mechanism to study behaviour, और न्यूरल मैकेनिज्म यानी तंत्रिका प्रणाली के अध्ययन से इसके भी तीन पार्ट हैं। पहला पार्ट है न्यूरो एनाटॉमिकल, दूसरा है न्यूरो फिजियोलॉजिकल और तीसरा है न्यूरोकेमिकल। तो इन तीन पार्ट में से एक पार्ट का डिस्कशन मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ करूंगी, वो है neuroanatomical technique यानी तंत्रिका शारीरीय प्रणाली अर्थात या विक्षत अपक्षरण विधि, neuroanatomical technique और लेसन और एब्लेशन मेथड। ये जो मेथड है ये सबसे अधिक समय लेने वाला, कठिन और कष्टदायी प्रकार का होता है। सबसे सबसे पुराना मेथड है ये neuro anatomical technique to study behaviour या लेसन या एब्लेशन मेथड जो है ये सबसे पुराना मेथड है। आजकल इस मेथड का उपयोग नहीं किया जाता है। ठीक है, क्योंकि यह क्या है, बहुत कठिन प्रोसेस है और कष्टदायी प्रोसेस भी इसमें होता है। इसमें क्या किया जाता है कि व्यवहार अध्ययन की यह जो विधि है, इसमें मस्तिष्क के विभिन्न भागों को निष्क्रिय करके या उनका संबंध हटा हटा करके या उनको विच्छेदन यानी डिसेक्ट करके हटा दिया जाता है। कुल मिलाकर इसमें क्या किया कि ब्रेन जो है, जैसे सपोज जैसे सपोज कर लो ये जो है हम बना लेते हैं, ये ब्रेन है, ठीक है। तो इस ब्रेन के कुछ पर्टिकुलर पॉइंट्स को, कुछ पर्टिकुलर पॉइंट्स को क्या कर दिया, या तो निष्क्रिय कर दिया, इनएक्टिव कर दिया, या उनका संबंध बाकियों से हटा दिया, यानी वहाँ से जो मैसेज है वो दूसरी जगह नहीं जाएगा, या उसको डिसेक्ट कर दिया। तो किसी भी तरीके से कुल मिलाकर के मस्तिष्क के विभिन्न भागों को क्या कर दिया, डिस्कनेक्ट कर दिया या निष्क्रिय कर दिया, या जो है उनको डिसेक्ट करके ब्रेन से हटा दिया। अब उसके बाद देखा जाता है कि उसके बाद वो जो इंडिविजुअल है उसके व्यवहार में क्या परिवर्तन आया। तो कहने का मतलब क्या है, इसमें ब्रेन की संरचना और उसके व्यवहार के मध्य संबंध स्थापित किया जाता है। तो रिलेट किया जाता है कि ब्रेन का कौन सा पार्ट, जैसे यहाँ मैंने बताया है ब्रेन और बिहेवियर, ठीक है, तो various parts of the brain और कौन सा पर्टिकुलर बिहेवियर वो वेरियस पार्ट जो है वो आ, कौन से पर्टिकुलर बिहेवियर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। <clears throat> तो इसके लिए पहले तो एक नॉर्मल जब व्यक्ति है या एनिमल है, व्यक्ति के ऊपर इस तरह का एक्सपेरिमेंट नहीं करेंगे, आ, कोई एनिमल है तो नॉर्मली जो है आ, उसका ब्रेन की स्टडी की डिफरेंट पार्ट्स की <clears throat> और वो कौन सा प्रकार का बिहेवियर जो है वो दिखा रहा है वो, और बिफोर एंड आफ्टर एब्लेशन और लेशन, यानी विच्छेदन के बाद में या संबंध हटा करके उसके बाद में उसके व्यवहार में क्या परिवर्तन आया है, तो कंपैरेटिव एनालिसिस करेंगे। और जो है इस तरह से जो है ये पता लग सकता है कि ब्रेन का वो हिस्सा जो हटाया गया था उसको हटाने के बाद में किस प्रकार का व्यवहार में परिवर्तन आया, तो इसका मतलब वो हिस्सा उस व्यवहार से संबंधित था, ठीक है। अब ह्यूमन बीइंग के अंदर तो ऐसा कर नहीं सकते, ह्यूमन बीइंग को एज ए एक्सपेरिमेंट तो काम में ले नहीं सकते, तो इसके लिए जो है बंदरों को या चूहों को जनरली काम में लिया जा गया। तो ह्यूमन बीइंग में कैसे किया, जो न्यूरोसर्जन्स होते थे, न्यूरोसर्जन्स होते थे उनके पास जब कोई एक्सीडेंट केस आता है, और स्पेशली कौन सा एक्सीडेंट केस जिसमें हेड इंजरी है, यानी कि किसी का एक्सीडेंट हुआ और सिर के किसी विशेष पार्ट में चोट लगी, तो इसका मतलब उसका सिर का कोई विशेष भाग डैमेज हुआ है, है ना। तो उसके बाद में ये देखा गया कि उसके व्यवहार को किस तरह से इस चोट ने प्रभावित किया।
तो इस तरह से इस निष्कर्ष पर पहुँचे न्यूरोसर्जन, जो एक्सीडेंटल केसेस आते थे उनकी स्टडी करके इस निष्कर्ष पर पहुँच पाए कि ब्रेन का कौन सा पार्ट कौन से बिहेवियर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो संबंध स्थापित कर पाए वो, ठीक है। मस्तिष्क के चोट लगने के स्थान को और प्राणी के व्यवहार में उत्पन्न हुई त्रुटि अथवा अनियमितता के साथ कोरिलेट किया गया। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कई बार पिक्चरों वगैरह में या जो है कोई नाटक वगैरह में भी देखा होगा, जैसे व्यक्ति गिरा, सिर पर किसी विशेष भाग में चोट लगी और उसके बाद में उसको सुनना बंद हो गया या दिखना बंद हो गया या बोलना यानी सही तरह से उच्चारण नहीं कर पा रहा या उसकी याददाश्त चली गई, ठीक है। कई बार अपन देखते हैं ना नाटकों में या सिनेमा में, है ना। तो अब उसी चीज़ को जो है वो न्यूरोसर्जन स्टडी करेंगे कि इस वाले पार्ट में या तो जो है आ, कोई ब्लॉकेज हो गया है तो मैसेज आगे कन्वे नहीं हो पा रहा है, ठीक है, या जो है यहाँ पर नर्व डैमेज हो गई है, या कोई भी कारण कौन से हिस्से में कोई डैमेज हुआ है, नुकसान हुआ है और उसके बाद में उस व्यक्ति के व्यवहार में किस प्रकार का परिवर्तन आया। तो इस तरह की स्टडीज़ करने के बाद में, इस तरह के कई पेशेंट्स के ऊपर स्टडी करने के बाद में जो न्यूरोसर्जन है वो न्यूरोटैक्सिक एटलस बना पाए। यानी जिस तरह से एटलस होता है और एटलस पर हम देख पाते हैं अलग अलग राज्यों को देखना है या राजधानी देखनी है या सड़कें देखनी है या पर्वत देखना है, कई प्रकार के एटलस होते हैं। तो यहाँ पर क्या है, ब्रेन का एटलस, यानी ब्रेन के डिफरेंट पार्ट्स का स्टडी करना और किया उस आधार पर जो उन्होंने एक्सीडेंटल केसेस आए थे उनकी स्टडी की थी उनके आधार पर, और उन्होंने न्यूरोटैक्सिक एटलसेस जो है यानी मस्तिष्क के मानचित्र बनाए और जो है इस प्रकार स्टीरियोटैक्सिक मशीन का आविष्कार किया। यानी उसके बाद में स्टीरियोटैक्सिक मशीन का आविष्कार किया और इस मशीन में क्या किया जाता था, क्या किया जाता है, इसकी सहायता से मस्तिष्क की क्रियाविधि की जानकारी प्राप्त की जाती है। इसमें क्या किया जाता है कि मस्तिष्क मशीन पर प्राणी के सिर को रख करके नियत स्थानों पर इलेक्ट्रोड्स फिट किए जाते हैं, फिर उन इलेक्ट्रोड्स को उद्दीप्त किया जाता है यानी स्टिमुलेट किया जाता है। अब पर्टिकुलर पॉइंट है, वहाँ पर इलेक्ट्रोड फिट करे हैं और उनको स्टिमुलेट किया है। उसके बाद में आफ्टर स्टिमुलेशन देखा जाता है कि किस प्रकार की वेव्स बन रही हैं या डिजिट के फॉर्म में, यानी तरंगों या अंकों के रूप में क्या परिवर्तन आ रहा है उन इलेक्ट्रोड्स को उद्दीप्त करने के बाद में, ठीक है। और उसके बाद में जो है ये निष्कर्ष निकाला जाता है कि मस्तिष्क का जो एटलस है, जो मानचित्र है, उसमें कौन से बिंदु पर वो इलेक्ट्रोड था जिसको स्टिमुलेट करने के बाद में किस प्रकार की वेव्स बनी है या अंक जो है डिजिट के फॉर्म में क्या चेंजेस उसमें आया है।
और इसी के कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे ब्रो, ब्रोका सेंटर या ब्रोकास एरिया। ब्रोका नाम का जो वैज्ञानिक है 1861 में एक चोटग्रस्त रोगी इनके संपर्क में आया, जिनका ये निरीक्षण कर रहे थे, और रोगी के मस्तिष्क पर चोट लगी थी और उसके बाद में जो है उसकी वाणी जो है वो त्रुटिपूर्ण हो गई। यानी पहले वो स्पष्ट बोल पाता था, लेकिन एक विशेष पार्ट पर चोट लगने के बाद में उसका उच्चारण जो है, उसके उच्चारण सही तरह से नहीं कर पा रहा था। तो ये जो पार्ट था, ये था ब्रेन का कॉर्टेक्स का एक निश्चित स्थान। यहाँ जो है हम लेते हैं यहाँ डायग्राम में ये ब्रोकास एरिया। तो ये पर्टिकुलर पार्ट उस व्यक्ति का डैमेज हुआ था एक्सीडेंट में, और इस पर्टिकुलर पार्ट के डैमेज होने के बाद में उसकी जो वाणी थी वो क्या हुई, त्रुटिपूर्ण हो गई। तो वैज्ञानिक इस निष्कर्ष पर पहुंचा कि ये पर्टिकुलर पॉइंट किससे रिस्पॉन्सिबल है, शब्दों के उच्चारण से या वाक्य के उच्चारण से, ठीक है। तो इस पॉइंट को नाम दे दिया गया स्पीच सेंटर, और वैज्ञानिक को मान देने के हिसाब से ब्रोकास एरिया इसको नाम दे दिया गया। ये क्वेश्चन अपने आप में आ सकता है कि what is Broca's area, ठीक है। अब हम लेते हैं आगे। इसी तरह से, इसी तरह से एक और वैज्ञानिक वर्निक 1980 में इनके पास एक केस आया एक्सीडेंट का, और इन्होंने भी देखा कि चोट लगने के बाद में मस्तिष्क में एक विशेष पार्ट पर चोट लगने के बाद में व्यक्ति में जो है फ्रेमिंग नहीं हो पा रही है वाक्य की। जैसे हम कोई वाक्य बोलते हैं तो उसका अर्थ निकलता है, है ना। तो इस, इस व्यक्ति में क्या था, एक्सीडेंट होने के बाद में जो पर्टिकुलर पार्ट ब्रेन का डैमेज हुआ उसके बाद में इसमें जो है वाक्य की फ्रेमिंग नहीं हो पा रहा था, यानी सही तरह से मीनिंग, मीनिंगफुल सेंटेंस जो है वो नहीं बना पा रहा था। तो इस तरह से इस वाले एरिया को क्या नाम दे दिया गया, वर्निक्स एरिया, ठीक है। तो दोनों ही एक तरह से रिलेटेड तो है वाणी से ही, लेकिन ब्रोकाज एरिया में तो कौन सा एरिया है जहाँ पर आवाज़ स्पष्ट नहीं आ रही है, त्रुटिपूर्ण आवाज़ निकल रही है, बोल कुछ और रहा है लेकिन स्पष्ट शब्दों का उच्चारण नहीं हो पा रहा है। और वर्निक्स में क्या है कि अर्थ नहीं बन पा रहा है सेंटेंस का, यानी सेंटेंस की फ्रेमिंग सही तरह से नहीं हो पा रही है। तो इस तरह से वैज्ञानिकों के ने इन दो एरियाज का नाम दिया, Broca's area and Wernicke's area, ठीक है। इसी तरह के कुछ एक्सपेरिमेंट एनिमल्स पर किए गए।
तो इसमें जैसे रीसस मंकी के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया गया। रीसस मंकी को पहले विभिन्न आकृतियों व आकार की वस्तुओं को विभेदन हेतु प्रशिक्षित किया गया। जिस तरह से हम जब बच्चा छोटा होता है तो उसको समझाते हैं कि ये ये ट्रायंगल है, ये ट्राई इस तरह का है तो ट्रायंगल है, ये है तो गोल है, ये है तो ये कोन शेप है है ना, या ये रेड कलर है, ये ब्राउन कलर है। कलर का आइडेंटिफिकेशन करना या शेप का आइडेंटिफिकेशन करना हम छोटे बच्चे को सिखाते हैं। उसी तरह से जो पेट हम पालते हैं, जैसे कुत्ते हैं, इनको अपन ट्रेनिंग देते हैं, और बंदर बंदर तो प्राइमेट्स हैं तो वो तो और भी आसानी से इन चीज़ों को समझ सकते हैं। तो रिसस मंकी को जो है <clears throat> विभिन्न आकृति की वस्तुओं को में विभेदन करना, करने की ट्रेनिंग दी गई, प्रशिक्षित किया गया इनको। उसके बाद यानी प्रशिक्षण करने के बाद में इनके विजुअल कॉर्टेक्स को विकसित कर दिया, यानी विजुअल कॉर्टेक्स जो है इनके ब्रेन के भाग में विजुअल कॉर्टेक्स वाला जो भाग है इसको जो है डैमेज कर दिया। अब उसके बाद में ये देखा गया कि अब जो रिसस मंकी जो ट्रेंड था, लेकिन विजुअल कॉर्टेक्स को डैमेज करने के बाद में अब वो क्या है, आकृतियों में विभेदन करने में अक्षम पाया गया। तो इससे क्या परिणाम निकला, यहाँ देखो, यहाँ पर rhesus monkey was trained trained to differentiate between shapes and structure, अलग अलग शेप और स्ट्रक्चर के लिए उसको ट्रेन किया गया। उसके बाद में उसके विजुअल कॉर्टेक्स को डैमेज कर दिया या रिमूव कर दिया, तो उसका परिणाम उसके बाद देखा गया कि वो अब डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहा है उन्हीं चीज़ों के बारे में जो उसे सिखाई गई थी, है ना। इसका मतलब अब कोरिलेट किया कि ये जो विजुअल कॉर्टेक्स वाला भाग है, इस विजुअल कॉर्टेक्स का संबंध किससे है, डिफ्रेंशिएशन बिटवीन ऑब्जेक्ट्स, यानी विभेदीकरण, है ना। तो इस तरह से इसको रिलेट किया गया, विजुअल कॉर्टेक्स वाले भाग को इससे रिलेट किया गया। Hence visual cortex of the brain किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, to learn the shape and size of the object, यानी डिफ्रेंशिएट कर पाने में सक्षम है। आप लोगों ने पिक्चर देखी होगी तारे ज़मीन पर, है ना। उसमें वो जो बच्चा होता है जो मेन रोल कर रहा है उसका, तो उसके साथ मेन प्रॉब्लम क्या होती है कि वो आसानी से शब्दों में डिफ्रेंशिएशन नहीं कर पाता है, या बॉल आ रही है तो उसकी स्पीड जो है वो आ, नहीं कैच कर पाता है कि ये इतनी देर में मेरे पास में आएगी और मुझे कब इसके अनुसार रिएक्ट करना है, है? तो इसका मतलब क्या है, उसके कहीं कोई प्रॉब्लम ब्रेन में ऐसी है जिसके कारण से वो चीज़ों में, अक्षरों में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहा है या बैलेंस नहीं बना पा रहा है, और यही कारण है कि वो सही तरह से लिख नहीं पाता है, समझ नहीं पाता है एक, एक फील्ड की तरफ, ठीक है।
अब दूसरा एक्सपेरिमेंट है, चूहों पर किया गया। चूहों पर परीक्षण किया गया यह जानने के लिए कि ब्रेन में फीडिंग सेंटर कौन सा है या स्टैटिटी सेंटर कौन सा है। ठीक है, तो इसमें चूहों पर परीक्षण किया गया for feeding behaviour and sexual behaviour. भोजन एवं लैंगिक क्रिया के प्रति संतृप्तता का अध्ययन करने के लिए अनेक अपक्षरण के प्रयोग किए गए। इसमें एक चूहे को एक ही एक्सपेरिमेंट के काम में लेते हैं, उसके बाद में दूसरे चूहे को काम में लेते हैं। तो इस तरह से कई चूहों को काम में लेते हैं इन एक्सपेरिमेंट्स के लिए, क्योंकि एक चूहे के ब्रेन का एक पार्ट स्टिमुलेट करके या डैमेज करके या डिसेक्ट करके हटा देंगे तो उसके बाद में जो रिजल्ट है वो देखेंगे, तो उसी पर तो दूसरा एक्सपेरिमेंट कर नहीं सकते, तो कई चूहों को इसमें काम में लेते हैं। तो इसमें क्या किया गया कि यहाँ है अधिकांश जंतुओं का जब हाइपोथैलेमस का वेंट्रोमीडियल पार्ट, हाइपोथैलेमस का वेंट्रोमीडियल पार्ट जब विकसित किया गया, उसके बाद देखा गया कि इन प्राणियों में भूख अत्यधिक बढ़ जाती है। तो इतनी ज़्यादा भूख बढ़ जाती है कि वो खाता जाता है, खाता जाता है, खाता जाता है, उसको पता ही नहीं चलता है कि मेरा पेट तो भर गया है, लेकिन अपन कई बार कहते हैं ना पेट भर गया मगर मन नहीं भरा, यानी सेटिस्फेक्शन नहीं हुआ, तृप्ति नहीं मिली। तो इसका मतलब क्या हुआ, इससे ये परिणाम निकला कि ब्रेन के अंदर या हाइपोथैलेमस का जो वेंट्रोमीडियल पार्ट है, यहाँ भूख के लिए स्टैटिटी सेंटर है। स्टैटिटी मतलब सेटिस्फैक्ट्री सेंटर, संतृप्त केंद्र, और इस संतृप्त केंद्र को ही हटा दिया, वेंट्रो मीडियल पार्ट को ही हटा दिया हाइपोथैलेमस के, तो क्या हुआ कि उस जो प्राणी है या चूहा है उसको संतृप्तता नहीं हो रही है, वो ओवर ईट करता जा रहा है और इतना ज़्यादा खा जाता है कि ज़्यादा खाकर मर सकता है। ठीक है, इसी तरह से ज़्यादातर में देखा गया कि हाइपोथैलेमस का जो लेटरल पार्ट है, यदि इसको डैमेज कर दिया जाए, इसको विकसित कर दिया जाए या इसका कनेक्शन हटा दिया जाए, तो भूख ही समाप्त हो जाती है। यानी वो जो जीव है वो खाना खाना ही बंद कर देता है। अब उसको, उसका शरीर कमज़ोर है, उसमें भोजन की कमी है, उसको खाना खाना है लेकिन उसको खाना खाने की इच्छा नहीं हो रही है। इसका मतलब क्या है कि लेटरल हाइपोथैलेमस जो पार्ट है वो फीड, वहाँ फीडिंग सेंटर है और फीडिंग सेंटर डैमेज हुआ, इस कारण से जीव ने क्या करना बंद कर दिया, भोजन ग्रहण करना बंद कर दिया। और वो भूख, उसको भूख नहीं लग रही है, लेकिन वो वैसे खाने की कमी के कारण या भूख के कारण मर जाएगा, लेकिन उसको खाना खाने की इच्छा नहीं हो रही है। तो इस एक्सपेरिमेंट से ये पता चला कि ब्रेन हाइपोथैलेमस का वेंट्रोमीडियल पार्ट जो है वहाँ भूख के लिए स्टैटिटी सेंटर है और लेटरल हाइपोथैलेमस वाला जो पार्ट है वहाँ पर फीडिंग सेंटर है। ठीक है, इसी तरह से एक्सपेरिमेंट किए गए, लैशले ने किए 1928 में, महत्वपूर्ण प्रयोग किया। मस्तिष्क के विभिन्न भागों का अपक्षरण करने के बाद में प्राणियों में अधिगम, वस्तुओं के विभेदन, अभिगमन और लीवर दबाने की प्रवृत्ति में परिवर्तन देखे गए। यानी ये जो सारे बिहेवियर हैं ये ब्रेन के किसी न किसी पार्ट से रिलेटेड हैं। तो इस आधार पर जो है ये पता लगाया गया कि ब्रेन का कौन सा पार्ट कौन से बिहेवियर के लिए उत्तरदायी है। और एनिमल्स के ऊपर प्रयोग करने के बाद में, एनिमल्स पर प्रयोग करने के बाद में इस चीज़ को किसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया जाता है? ह्यूमन बीइंग्स के ऊपर। तो इस तरह से ये एक बहुत ही क्रूड तरीका, जैसा मैंने शुरू में बताया, एक बहुत ही क्रूड तरीका है था जिससे किस काम में लेते थे कि ह्यूमन जो बिहेवियर है उसकी स्टडी के काम में लिया जाता है। ठीक है, तो इसे क्या कहेंगे हम? neuroanatomical technique और लेसन और ablation method to study behaviour. That's all about the topic. Thank you.